हेलो फ्रेंड्स और वेलकम टू रेकान आनलाइन क्लासेज और हमारी जो यह सीरीज है जिसमें हम इंजिनियरिंग सर्विसेज और गेट के 2018 के सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं इसी कड़ी में मैं आज आपके लिए अर्थक्वेक इंजिनियरिंग के कोश्चन सॉल करू दोस्तो इस वेरी इंपॉर्टेंट कि आप लेवल को आइडेंटिफाई करें रेकान अपने ओनलाइन वीडियो के थुरू आपको यह पूरी तरह से समझाने की कोशिश करता है कि लेवल को आइडेंटिफाई करना एक्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट होता है अगर आपको रेकान के प्रोग्राम के बारे में पूरा जानना है हमारी वेबसाइट विजिट करें rcaonline.in और अगर आपको कोई क्वेरी है कि किस तरीके से हम लोग आपको घर बैठे वीडियो प्रोवाइड करेंगे जो आप घर बैठे तयारी कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों आज के वीडियो में मैं उन स्टूडेंट के भी नाम बताऊंगा जिन्होंने पिछले वीडियो के कोश्चन के सई आंसर दिया था वो कोश्चन था कि हम कोक को ग्लास बॉटल की कैप पे क्यूं यूज करते हैं बहुत सारे स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया मैं उनके नाम बताऊंगा आपको और साथ में आपको एंकरेज करूंगा कि इसी तरीके से कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट लिखें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो थमस अप करें अगर आपने अब तक रैकॉन के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें तो देट की कोई भी वीडियो मिस आउट ना हो तो चलिए दोस्तों कोशन्स देखते हैं ए सेक्षन में तीन कोशन आये थे 42, 43 and 44 of earthquake engineering 42 कोशन लेवल 1 का था 43 कोशन लेवल 3 का था और 44 कोशन लेवल 2 का था मैं एक एक करके तीनों कोशन को लूँगा और आपको बताऊंगा कि किस तरीके सी ये कोशन examination hall में solve हो सकते थे चलिए देखते हैं कोशन नमबर 42 ground motion during earthquake is random इनी बिल्कुल सही बात है earthquake हमेशा unpredictable होता है mathematical point of view से भी for the purpose of analysis it can be converted into different harmonic excitation through तो देखिए हम जो unpredictable earthquake का आता है उसको mathematically किस तरीके से convert कर सकते हैं इसके बारे में बात की जा रही है और हम basic जब शुरू करते हैं दूस्तों तभी ये पढ़ लेते हैं कि fourier series एक ऐसी series है जो किसी भी function को sign और cos में convert कर देती है तो the answer is straight away a fourier series और कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है Newton second law of motion नहीं हो सकता dommel integral बिल्कुल ही नहीं हो सकता time series analysis भी नहीं हो सकता तो what is the answer fourier series आपको basic of fourier series first day पढ़ा दिया जाता है कि fourier series वो series है जो किसी भी function को sign और cos में convert कर दे तो answer is a चलिए अब मैं पहले level two का question ले लेता हूँ which is a steel building has plant dimension of 50 by 50 meter and it is 120 meter toile it is provided with brick infill this is very important line brick infill panels the approximate fundamental time period of the building is तो दोस्तों इसमें आपके पास तीन formula हैं पहला है TA is equal to 0.075 h raise to power 0.75 दूसरा है TA is equal to 0.085 h raise to power 0.75 और तीसरा है TA is equal to 0.09 h divided by root of d अगर आप देखें तो ये दौनों formula जो हैं एक RC frame का है और दूसरा steel का है लेकिन brick in panel का formula है 0.09 h divided by root of d तो देखें आपको क्या करना था दोस्तों 0.09 height आपको 120 meter दे रखी है divided by root of 50 this is the calculation which is required to solve this question ज़रत नहीं है exact calculation करने हैं अगर आप option पर ज्यान दें तो देखेंगे options काफी दूर हैं तो आप approximate calculation भी कर सकते हैं मैं root 50 को 7 लिख सकता हूँ तो 7 into 0.09 multiply by 120 तो if you see friends तो 120 multiply by 0.09 divided by 7 will be approximately near to 1.53 exact calculation भी आप कर सकते हैं लेकिन exact की जरूरत नहीं थी answer काफी दूर दे रखें हैं और कोई option हो ही नहीं सकता था यह इस दा answer तो 44 question level 2 मैंने इसलिए दिया क्योंकि थोड़ा सा time taking था आपको इत्मिनान से question पढ़ना चाहिए था steel building देखके यह वाला formula नहीं लगाना था because brick infill panel दे रखा था आपका formula था ta is equal to 0.09h divided by root of t very important अच्छा question है ऐसे question expected रहते हैं engineering services में और जो toppers होंगे I am sure उन्होंने इस question को अच्छे से solve किया होगा before starting question number 43 मैं उन students के नाम बता दूँ जिन्होंने previous video में पूछा गया था question की coke को glass bottle पे क्यों लगाया जाता है as a care इसमें सबसे सही और most accurate answer दिया सुजीत पंडे ने बाकी कुछ लोगों का answer काफी नजदीक था उनके नाम है नवीद, सुमित, सौरब, विनीत, एनासितोश बाकी लोगों में भी बहुत से लोगों ने answer दिया लेकिन it was not up to the mark तो ये बात सही है कि कोक का poisons ratio 0 होता है लेकिन इसके अलावा जो important चीज इसमें समझने की है कि आप जब friction के against कोक के cap को press कर रहे होते हैं bottle के अंदर तो आप देखें radial force कोक के cap के चारों तरफ जनरेट होती है इसकी वज़े से vertical direction में इसकी length बढ़ सकती है अगर कोई और material होता तो लेकिन क्योंकि कोक का poisons ratio 0 है तो इसकी length बढ़ती नहीं है और आप minimum force के साथ cap को लगा सकते हैं इसी की जगा अगर हम rubber यूज कर लें तो इसका poison ratio 0.5 है उसका उपर का part पूरा full जाएगा और आपको बहुत जादा force लगाना पड़ेगा cap को नीचे लाने में तो the real reason is the radial force उसकी वज़े से upward जो vertical part है उसका dimension increase नहीं होना है that is the correct explanation which I am looking for इसी तरह try करते रहिए दोस्तों और अपनी engineering को enjoy कर लिए चलिए अब देखते हैं question number 43 a RCC structure with fundamental time period of 1.2 second vibrate at a forcing frequency of 10 radian per second the maximum dynamic displacement is x percent of static displacement the value of axis a little complicated question earthquake engineering को जो काफी detail में पड़े हैं उनी को इसका solution मिलेगा लेकिन उसके बावजूद the calculations are quite tough थोड़ी सी difficult calculation थी time taking calculation थी better था ऐसे questions को छोड़ दें मैं इसको level 3 पे रखता हूँ मैं आपको इसका solution दे देता हूँ कि किस तरीके से इस question को solve किया जाएगा तो जो formula आपको याद रखना था वो था dynamic displacement divided by static displacement जिसको हम magnification factor भी कहते हैं this is equal to 1 divided by 1 minus beta square mod अब beta क्या है यहाँ पे यही आपको पता करना था क्योंकि आप से पूछा क्या गया है static displacement यहाँ भेज दीजिए तो dynamic displacement static displacement का कितना part है यानि कि आपको यह चीज calculate करनी है और आपको beta पता करना था beta का formula होता है omega divided by omega n now omega आपको दे रखा है 10 radian omega n के लिए दोस्तों आपको time दे रखा है 1.2 second तो अब आप omega n निकाल लीजिए omega n क्योंकि आपको time period दे रखा है तो आपका omega n हो जाएगा 2 pi divided by tn tn आपको 1.2 second दे रखा है so 2 pi divided by 1.2 तो अगर आप देखें तो beta हो गया दोस्तों 10 divided by 2 pi into 1.2 इस value को यहाँ put कर दीजिए 1 divided by 1 minus 10 over 2 pi into 1.2 square का मौट एक लिटल tough calculation जो आपको करनी थी अगर आप इसको कर लेते हैं यू विल गेट इस value as 0.377 यानि की 37.7 percent of static displacement a very lengthy question first of all क्योंकि calculation काफी ज़्यादा थी and at the same time काफी detail solution था तो I advise कि ऐसे question आप exam में छोड़ दें do not try to attempt those questions which are time taking क्योंकि दोस्तों ये question भी two marks का है and ये question भी two marks का है तो अगर आपको ये question करने से भी two marks मिल रहे हैं इस question को भी करने से two marks मिल रहे हैं तो better है पहले इस question को करिए फिर इस question में आईए होता है तो बहुत अच्छी बात है वरना छोड़ दीजिए because 320 से ज़ादा किसी topper के marks होंगे नहीं engineering services के paper 1 और paper 2 मिला के with that friends thank you very much इसी तरह रैकॉन के videos देखिए और अपनी engineering को enjoy करिए